हेलो गाइस, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं
सोया चाप बॉल्स, जो कि बिल्कुल हलवाई स्टाइल।
जो चाप हमने बनाई है वो मार्केट में मिलने वाली चाप से कहीं ज़्यादा अच्छी है। तो चलिए गाइस, हम चॉप बनाना स्टार्ट करते हैं। सोया चॉप बनाने के लिए सामग्री, हमने सोयाबीन को भिगो कर ले लिया है और हमने सोयाबीन की बरियों को भी भिगो कर लिया है और आधा कटोरी गेहूं का आटा, एक कटोरी दही, थोड़ा बटर और एक बड़ी प्याज काट कर लिया है। हमने दो टमाटरों को काट कर छोटे छोटे पीसेस में कर लिया है। और मसालों में स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा गरम मसाला, थोड़ा जीरा, एक चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार मिर्च, दो चम्मच धनिया पाउडर, दो तेज़पात के पत्ते, एक दालचीनी का टुकड़ा, चार पांच इलायची सफ़ेद लिए हैं हमने, चार पांच लौंगें, थोड़ा जीरा पाउडर, दो चम्मच नारियल का बुरादा, चार पांच हरी मिर्च, थोड़ा अदरक, थोड़ा अदरक लिया है हमने, चार पांच लहसुन की कलियां, हरा धनिया। हमने एक मिक्सर जार ले लिया है। अब हम इसमें भीगे हुए सोयाबीन को डाल देते हैं और ढक्कन लगाकर इसे पीस लेते हैं। तो देखिए हमारा सोयाबीन पिस गया है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अब हम सोयाबीन की बरियों को मिक्सर जार में डालकर इसमें दो चम्मच पानी डालेंगे और इसे दरदरा पीस लेंगे। हमारी सोयाबीन की बरियां भी पिस गई हैं, अब इन्हें भी निकाल लेते हैं।
तो हम अब इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। और अब हम इसमें आटा डाल देते हैं। आटे के जगह आप मैदा भी ले सकते हैं। और थोड़ा नमक, थोड़ा हरा धनिया डालकर मिक्स कर देते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करें। तो देखिए हमारा डो बनकर रेडी है। अब हम हाथों पे थोड़ा सा घी लगा के थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेके बॉल्स बना लेते हैं। बॉल्स आप छोटे छोटे ही बनाएं। इसी तरह से हम सारे बॉल्स को तैयार कर लेते हैं। तो देखिए हमारे सारे बॉल्स बनकर रेडी हैं। हमने एक कढ़ाई में एक जग पानी डालकर उबाल लिया है। अब हम इसमें soya chaap बॉल्स डाल देते हैं। जब तक हमारे ये बॉल्स उबल रहे हैं तब तक हम ग्रेवी के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। हमने एक पैन चढ़ा दिया है, इसमें एक चम्मच सरसों का तेल डाला है। हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें लहसुन की कलियां डाल देते हैं। इन्हें थोड़ा भून के चार पांच हरी मिर्च जो ली थी वो डाल देते हैं। और जो काट के हमने प्याज रखी थी वो भी डाल देते हैं। और इसे थोड़ा चला देते हैं। हमारे प्याज लहसुन का हल्का कलर चेंज हो गया तो अब हम इसमें टमाटर डाल देते हैं। और इसे चला देते हैं। इसे चलाते हुए पका लेंगे।
तो देखिए, हमारे टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम गैस बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। ये देखिए, हमारा मिश्रण ठंडा हो गया है। अब हम इसे एक मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और बारीक पेस्ट बना लेते हैं। तो देखिए, हमारा पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। तो देखिए, हमारी बॉल्स उबल चुकी है। देखिए, इनका साइज़ भी बड़ा हो गया है। तो चलिए गाइस, अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। तो देखिए, हमने सारे बॉल्स को निकाल लिया है। अब हम इन्हें थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं। अब हमने गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा दी है और उसमें ऑयल डाल दिया है। तो देखिए, हमारे ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें ये बॉल फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए, हमारे बॉल्स फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम सारे बॉल्स को फ्राई करके निकाल लेंगे। ये देखिए, हमारी बॉल्स ठंडी हो गई हैं। अब हम इन्हें मैरिनेट कर लेते हैं। मैरिनेट करने के लिए हमने बटर लिया है और जो कटोरी में दही लिया था वो आधा दही डाल लेंगे और ये सब मिक्स कर देंगे। हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें थोड़ा सा भुना जीरा और चाट मसाला मिक्स कर देंगे। ये देखिए, हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है और इसे हम 10-15 मिनट के लिए रख देते हैं। जब तक हमारे बॉल्स मैरिनेट होते हैं तब तक हम ग्रेवी के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाले के लिए हमने एक कढ़ाई चढ़ा दी है और उसमें ऑयल डाल दिया है और इसमें हम तेज़पात डाल देते हैं और इसमें दालचीनी डाल देते हैं और चार पाँच इलायची और जो हमने लौंग रखी थी चार पाँच वो भी डाल देते हैं। इन्हें थोड़ी देर भुनने देते हैं। फिर हमने जो मसाला पीसा था वो डाल देते हैं। और इसे चलाते हुए भून लेते हैं। और ये बाकी बचे मसाले भी हम इसमें डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
और इसे थोड़ी देर अच्छे से भुनने देते हैं। और हम इसमें दही डालते हैं। और हमने जो मैरिनेट करके बॉल रखी थी वो डाल देते हैं और इन्हें अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर देते हैं। हमारी बॉल्स ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो गई हैं। जो मैरिनेट किया हुआ मसाला बचा था, हम उसमें थोड़ा पानी मिलाकर डाल देते हैं। अगर आपको पतली ग्रेवी चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा पानी डालें, नहीं तो कम ही पानी डालें। अब हम इसे थोड़ी देर ढककर पकाएंगे। तो देखिए गाइस, हमारी सोया चॉप बनकर रेडी है। देखिए कितनी अच्छी बॉल्स बनकर रेडी हुई हैं। देखिए गाइस, कितना अच्छा कलर आया है हमारा। तो आइए अब हम इन्हें सर्व करते हैं। देखिए गाइस, हमारे सोया चाप बनकर रेडी हैं। बने हैं ना बिल्कुल हलवाई स्टाइल। तो आप भी हमारी ये रेसिपी अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें और आप अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी रेसिपी को LIKE करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जय हिंद, जय भारत। इस समय कोरोना बहुत फैल रहा है, घर पे रहें, सेफ़ रहें और बाहर निकलें तो मास्क लगा कर निकलें।